नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बहुत ही इम्पोर्टेंट तथ्य जो कि भारतीय अर्थव्यवस्था से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में बात करने वाले हैं। यदि अभी आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो चलिए देखते हैं जो भारत में है सामुदायिक विकास कार्यक्रम कब प्रारंभ किया गया था। तो फ्रेंड, जो भारत में सामुदायिक विकास कार्यक्रम यह जो है 2 अक्टूबर उन्नीस सौ बावन को प्रारंभ किया गया था। अब वित्तीय वर्ष की अवधि क्या होती है? जो फिनेंशियल ईयर होता है वह 1 अप्रैल से 31 मार्च होता है। प्रथम वित्त आयोग का गठन कब हुआ था? तो उन्नीस सौ इक्यावन में प्रथम वित्त आयोग का गठन हुआ था। अब वित्त आयोग का मुख्य कार्य क्या है? तो यह केंद्र और राज्य के बीच जो है राजस्व का बंटवारा करता है। अब सातवां जो वेतन आयोग का गठन हुआ था, सेवंथ पे कमीशन का, वह कब गठन हुआ था? तो इसका गठन जो है फरवरी 2014 में हुआ था। और इसके जो अध्यक्ष थे, इस आयोग के अध्यक्ष जो सातवां कमीशन जो था, उस आयोग के वेतन कमीशन के अध्यक्ष जो थे वह अशोक कुमार माथुर थे। अब इस आयोजना आयोग जो है इसका इंडिया विजन 2020 का दस्तावेज प्रस्तुत किया गया था। तो यह 23 जनवरी 2003 को श्यामा प्रसाद गुप्ता की अध्यक्षता में इस योजना आयोग द्वारा विजन 2020 का दस्तावेज प्रस्तुत किया गया था। अब भारत में सर्वप्रथम आर्थिक नियोजन से पर किसने विचार दिया था, या भारत में सर्वप्रथम आर्थिक नियोजन से संबंधित विचार जो एम विश्वेश्वरैया जी थे 1934 में, इन्होंने जो है आर्थिक नियोजन से संबंधित विचार दिया था। अब भारत के लिए नियोजित अर्थव्यवस्था यानी प्लान्ड Economy इंडिया के लिए उस पुस्तक को किसने लिखा था? भारत के लिए नियोजित अर्थव्यवस्था मतलब प्लान्ड Economy फॉर इंडिया, इसकी, इस पुस्तक के लेखक कौन थे? तो इस पुस्तक के लेखक जो है एम विश्वेश्वरैया जी थे, जिन्होंने 1934 में लिखा था। अब भारत के जो आधुनिक नियोजन का प्रणेता एम विश्वेश्वरैया को कहा जाता है। अब वही बात करते हैं कि सुपर कैबिनेट किसको जाना जाता है। अब जो नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल है उसको हम सुपर कैबिनेट के नाम से जानते हैं, राष्ट्रीय विकास परिषद। अब यह एक गैर संवैधानिक संस्था है, यह संवैधानिक संस्था नहीं है। कौन? एनडीसी यानी राष्ट्रीय विकास परिषद। तो नियोजन से तात्पर्य क्या होता है? नियोजन का मतलब होता है आर्थिक नियोजन। अब नियोजन को सर्वप्रथम किस देश ने अपनाया? तो यहाँ बात की जाती है तो नियोजन को सर्वप्रथम रूस ने अपनाया। अब आर्थिक नियोजन का विषय या आर्थिक नियोजन जो है यह समवर्ती सूची का विषय है। समवर्ती सूची यानी इस पर केंद्र और राज्य दोनों सरकार जो है इसके इस पर कानून बना सकती है। आर्थिक नियोजन यह सातवीं अनुसूची से संबंधित है। अब नियोजित आर्थिक विकास का शुभारंभ उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था। अब बात करते हैं कुछ पंचवर्षीय योजना के महत्वपूर्ण तथ्य। तो भारत में पंचवर्षीय योजना का क्रियान्वयन भाई केंद्र और राज्य सरकार दोनों का है। अब भारत में पंचवर्षीय योजना यह भी रूस से प्रेरित है। यदि बात की जाए नियोजन की शुरुआत तो यह भी रूस से है। भारत में पंचवर्षीय योजनाएं जो है यह रूस से प्रेरित है। अब प्रथम पंचवर्षीय योजना जो है इक्यावन से छप्पन, उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ छप्पन तक, यह प्रथम पंचवर्षीय योजना जो है हैराड डोमर मॉडल पर आधारित है। अब प्रथम पंचवर्षीय योजना का जो मुख्य उद्देश्य था वह कृषि विकास था। तो आज के लिए इतना ही फ्रेंड, हम अगली वीडियो में बात करेंगे और द्वितीय और भी पंचवर्षीय योजना के बारे में। तो आज के लिए इतना ही। Please like share and subscribe my channel. Thanks, that's all for today.